जय Hind welcome back to my channel. तो आज का वीडियो लेके आया मैं कुछ जीके के अपडेटेड क्वेश्चंस के ऊपर। सो ये I hope कि आपको हेल्प करेंगे आपके ACC रिटन एग्जामिनेशन में एंड साथ ही साथ जो आपकी YLC होने वाली है YLC के लिए भी। अगर आपको ग्रुप ज्वाइन करना है कोई भी ACC के रिगार्डिंग, एससीओ के रिगार्डिंग, तो आप इस नंबर पर मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं। एज वेल एज अगर आपको notes चाहिए हो, यहाँ पे कॉम्पैक्ट notes आपको हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो इस नंबर पर notes के लिए भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर है 9038219100। तो चलिए फिर आज के कंटेंट के ऊपर चलते हैं हम। सो, यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, who wrote the book Discovery of India? तो यह है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, जिन्होंने ये किताब लिखी थी। नेक्स्ट है, who discovered the gravitational, that is Newton. Who is the first Indian to receive Nobel Prize? Rabindranath Tagore ji पहले इंडियन थे जिनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। What is the Dronacharya award related to? तो द्रोणाचार्य अवार्ड किस चीज़ से रिलेटेड है? ये रिलेटेड है बेस्ट कोच इन स्पोर्ट्स और किसी गेम से, उनको द्रोणाचार्य अवार्ड से नवाजा जाता है। अगर यहाँ पे आपके लिए आता है कि अर्जुना अवार्ड किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये बेस्ट एथलीट के रिलेटेड है, ये किसी भी स्पोर्ट्स या गेम्स में। नेक्स्ट है, Khajuraho is situated in, Khajuraho कहाँ पे सिचुएटेड है? तो ये मध्य प्रदेश में खजुराहो सिचुएटेड है। Does earth have one large natural satellite known as? Earth का जो सबसे बड़ा सैटेलाइट है, जो कि नेचुरल सैटेलाइट है, वो कौन सा? वो है moon. Who played Gandhi's role in the film Gandhi? That is Ben Kingsley. Teachers Day celebrated, Teachers Day कौन से दिन सेलिब्रेट किया जाता है? ये 5 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। इसके रिगार्डिंग एक और इन्फॉर्मेशन है टीचर्स डे के रिगार्डिंग। जो वर्ल्ड टीचर्स डे मनाया जाता है वो मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। किस दिन को मनाया जाता है वो? फिफ्थ ऑफ अक्टूबर। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है वर्ल्ड टीचर्स डे किस दिन सेलिब्रेट करते हैं, तो वो सेलिब्रेट करते हैं फिफ्थ ऑफ अक्टूबर। और जो हम ये 5 सितंबर को टीचर्स डे सेलिब्रेट करते हैं, ये किसके बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है? ये जो हमारे दूसरे प्रेसिडेंट थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, उनके जन्मदिन के दिन जो कि 5 सितंबर है, उस दिन सेलिब्रेट किया जाता है। और ये कब से स्टार्ट किया गया है? ये स्टार्ट किया गया है 1962 से। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, When was the nuclear bomb dropped in Japan? तो ये 1945 में न्यूक्लियर बॉम्ब ड्रॉप किया गया था। और इसमें एक चीज़ और है कि कभी-कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है जो दो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए गए थे उनका नाम क्या था। तो एक न्यूक्लियर बॉम्ब गिराया गया था 6 अगस्त 1945 को एंड दूसरा गिराया गया था 9 अगस्त 1945 को। अगर आप लोगों ने प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे तो उसके बारे में मैंने काफ़ी क्लियरली बताया था आप लोगों को। जो दो बॉम्ब गिराए गए थे उनका नाम था little boy and fat man. Next है, on which river is the Klumsy Nagla dam? तो यह है सतलज पे।
India's national flower क्या है? लोटस है। Dhanraj Pillay is related to which game? Dhanraj Pillay कौन से गेम से रिलेटेड थे? ये हॉकी से रिलेटेड थे। नेक्स्ट है, in United Nation Organization UNO how many permanent members are in the Security Council? तो कितने परमानेंट मेंबर्स हैं? पाँच। सो, जब यूएनओ आती है तो यहाँ पे इसका पहले तो फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। और इस्टेब्लिश कब हुआ था? तो ये 24 अक्टूबर 1945 को इस्टेब्लिश हुआ था। 24 अक्टूबर 1945 को इसको नोट करके रख लेना अपने पास प्लीज़। अगर इसके हेडक्वार्टर्स के बारे में बात करें तो इसके हेडक्वार्टर है यूनाइटेड नेशंस में। जो इसके पांच मेंबर्स के बारे में बताया उनके नाम यूनाइटेड स्टेट है, चाइना है, फ्रांस है, रसिया है एंड यूनाइटेड किंगडम है। नेक्स्ट है, which Indus civilization is now in Pakistan? That is Harappa civilization. इसके बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि कभी कभी मतलब कब इनका इसका अल्टरनेट जो नाम है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन भी है। और हड़प्पा सिविलाइजेशन डिस्कवर्ड हुई थी 1921 में और दयाराम साहनी ने इसको ढूंढा था। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इससे रिलेटेड, इंडस वैली सिविलाइजेशन और हड़प्पा सिविलाइजेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which type of taxes were collected in South India, particularly the Maratha Empire during the medieval time? That is Chauth and Sardeshmukhi. Next, who started the Buddha movement? That is Vinoba Bhave. Next, who introduced English education in India? That is Lord Macaulay. Next one, who is known as the Flying Sikh? That is Milkha Singh. Which vitamin is found in lemon and mangoes? That is vitamin C. Vitamin C की कमी से बहुत सारे दिक्कतें सामने आती हैं, जिसमें इन्फेक्शंस है, ब्लीडिंग गम है, स्कर्वी है, पुअर वुंड हीलिंग है। तो ये सारे जो प्रॉब्लम्स हैं ये विटामिन सी की कमी से आते हैं। Next, how does the earth takes to complete one revolution? तो ये कितने होते हैं? 365.25 कह सकते हैं या वन बाई फोर कह सकते हैं, जो कि ये वन बाई फोर ऐड होते होते चार सालों में ये एक, एक दिन एक्स्ट्रा क्रिएट कर देता है, जिसको हम लीप ईयर कहते हैं उस साल को। तो ये चार सालों में होता है, जिसके पीछे रीज़न है कि तीन सौ पैंसठ दशमलव पॉइंट टू फाइव लगता है उसको रेवोल्यूशन कंप्लीट करने में अपना, तो वो चार साल पे एक बार जुड़ जाता है। नेक्स्ट है, who gave the slogan Inquilab Zindabad? इनकलाब जिंदाबाद का स्लोगन किसने दिया था? सरदार भगत सिंह जी ने दिया था ये। Who was the chairman of the draft constitution committee? तो ये थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। अभी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि जो पहला अमेंडमेंट हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन में वो कब हुआ था? तो फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 में होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नोट करके रखिएगा इसको भी। What is the highest place in the three level Panchayati Raj system? That is district council. What is the name of the current currency in Sri Lanka? That is Sri Lankan rupees. Next है, who was the first governor general of India? That is William Bentinck. National Defence Academy is located in Dehradun. Next question, who founded the Ramakrishna Mission? That is Swami Vivekananda.
India Indian Standard Time is based on 82.5 E longitude. So so, आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो uh, 82.5 डिग्री ई है, ये ई क्या डिनोट करती है या कि ई किसके लिए स्टैंड होता है? तो ई डायरेक्शन के लिए स्टैंड होता है, ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ इनके लिए। तो यहाँ पे अगर ई रहा तो ईस्ट है, डब्ल्यू रहा तो वेस्ट है। नेक्स्ट पे चलते हैं हम। Which state is situated in the eastern part of the India, that is Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh में दो फेस्टिवल मनाए जाते हैं, एक है the Mopin festival and दूसरा है the Losar festival. ये भी इंपॉर्टेंट है इससे फैक्ट रिलेटेड, तो इनको नोट करिए। जो क्वेश्चन मैं अलग से बता दूँ उनको पक्का नोट करिए, because इसमें है नहीं और जब दोबारा आप सुनेंगे तो आपको सुनना पड़ेगा, बट अगर अभी से आप नोट करते हो तो आपको हेल्प मिलेगा आगे। Which country is across the Nathula Pass in the Himalayan region, that is China. Next है, which is the lowest layer of the atmosphere near the earth, that is troposphere. What is the name Vijayanta in the Indian Army? A battle tank. Vijayanta क्या है? एक बैटल टैंक है। Chinese travel Fahian came to India at whose time? That is Chandragupta II, known as Vikramaditya. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड वन है ये। नेक्स्ट है, what has the relation of the famous cinematic actor Prithviraj Kapoor and Raj Kapoor, that is father and son. Which state of India is known as the tea production, that is Assam. Which state of India is the highest rice production, that is West Bengal. Which India city is located in Jantar Mantar, that is Delhi. Which state of India is located in Darjeeling, that is West Bengal. Telugu is the official language of which state, that is Andhra Pradesh. How many players are in each team of the hockey game, that is 11. What is the currency of Bangladesh, that is Bangladeshi taka. Next one, what civilization formed the Nile River, that is ancient Egypt. Where was Freddie uh, Mercury born, that is Stone Town, Tanzania. अभी अगला क्वेश्चन से रेज होता है कि फ्रेडी मर्क्यूरी कौन थे, तो ये एक फेमस सिंगर थे। सो, आज का यही अपडेट मैं क्लोज करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ मैं कुछ और इंपॉर्टेंट, कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ। So once again if you like this video please like subscribe my channel. Thanks for watching this video. जय हिंद।